नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आप ही के यूट्यूब चैनल पर। सबसे पहले तो मेरी तरफ से और मेरे यूट्यूब चैनल की तरफ से Manish फाजिलका और jasvant जी घुबाया, उनका बहुत बहुत धन्यवाद कि उन दोनों ने जो लड़ाई ज़मीनी स्तर से उठकर आसमान की ऊंचाइयों पर जाकर लड़ी, लगभग डेढ़ सौ दिन के करीब यानी पाँच महीने के करीब हमारे Manish जी जो फाजिलका गांव टालीवाला बोदला से वो टैंकी पर रहे, उनके साथ फिर सत्तर दिन के करीब jasvant जी घुबाया और बाकी पूरी जो बीएड यूनियन है उसका धन्यवाद, जिन्होंने पूरी शिद्दत से इन दोनों की केयर की और सभी के लिए जो है आज वैकेंसी पोस्टें लेकर सामने आए हैं। तो मेहनत का कह सकते कि हमें फल मिला है, जितना मिला है उतना ठीक है, ना से अच्छा तो है, कुछ ना कुछ मिला है और हम तो कहेंगे कि बहुत कुछ मिला है। तो आप सभी को पता ही है कि कल शाम चार पाँच बजे के बीच में हमारे दो बेरोजगार अध्यापक बीएड टेट पास जो थे उनको टैंकी से उतारा गया। कल उनको हॉस्पिटल ले, लेकर जाया गया, वहाँ उनकी तबीयत की जांच की गई और उसके बाद उन्हें छुट्टी दे दी गई है। अब जलंधर से <clears throat> कुछ ही समय बाद वहाँ से चलने वाले हैं वो। तो jasvant जी घुबाया को उनके गांव में पूरे आदर सम्मान के साथ उनको ड्रॉप किया जाएगा। उसके बाद में Manish जी फाजिलका से हैं, उनको भी उनके गांव में जो है उनको पूरे सम्मान के साथ उनके घर पहुंचाया जाएगा। तो इसके लिए आपको बता दूं कि जो भी फाजिलका के साथी हैं, अध्यापक हैं, वो टालीवाला गांव में पहुंचे, फाजिलका से अबोहर से तीस किलोमीटर की दूरी पे है। तो जैसे भी हो सकता है लगभग एक बजे के करीब मानना है कि वो वहाँ पर पहुँचेंगे। सभी यूनियन के हमारे और भी अध्यापक और Manish जी फाजिलका, jasvant जी घुबाया, तो उनकी जो हौसला अफजाई के लिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा संख्या के अंदर वहाँ पहुँचना चाहिए। मैं भी पहुँच रहा हूँ वहाँ पर, आप सभी भी पहुँचे और जैसा भी आपसे बन पड़ता है उनके लिए फंड का सहयोग भी कीजिए, क्योंकि इतने इतना समय जो ऊपर रहा रहे हैं <clears throat> वो अध्यापक और उन्होंने अपने लिए कुर्बानी दी है, वो कुछ नहीं मांगते हैं और उन्हें और कुछ चाहिए नहीं, जॉब चाहिए है। लेकिन हमारा फ़र्ज़ बनता है कि उनका मान सम्मान किया जाए, क्योंकि पैसे देना हर बार ये नहीं होता कि हम किसी को धन दे रहे हैं या उसकी वैसे मदद कर रहे हैं, क्योंकि ये एक प्रकार का पुरस्कार भी होता है।
पैसा देना सिर्फ पैसा नहीं होता, वो पुरस्कार होता है। जो लोग आगे होकर लड़ते हैं उनका मान सम्मान करना बनता है, तो हम उन्हें कुछ ना कुछ देंगे। तो अपनी तरफ से चाहे साथ लेकर आओ वहीं पर दे देना, या फिर अकाउंट में आप ट्रांसफ़र कर सकते हो। आप सभी को अकाउंट नंबर पता, पता ही है, फ़ोन नंबर जो है यूनियन के, उस पर आप गूगल पे, पेटीएम, फ़ोन पे कर सकते हो। तो आखिरकार जीत मिली है, बहुत अच्छी बात है कि इलेक्शन में आचार संहिता से पहले अपना नोटिफिकेशन आ गया और उम्मीद करते हैं कि अपना एग्ज़ाम भी हो जाए। <clears throat> नई सरकार से पहले पहले ज्वाइनिंग जो है बाद में हो जाएगी, ये हम आशा करते हैं। और मेरी तरफ से मैं यहाँ भी एक ऐलान करता हूँ कि चाहे हिंदी की पोस्टें थोड़ी कम है, 240 35 बैकलॉग की है, 205 फ्रेश है, मैं हिंदी से हूँ, तो अगर मेरा नंबर आता है, कोशिश करेंगे आए सभी का आए, लेकिन सभी का तो आ नहीं सकता, क्योंकि चलो पोस्टें कई लोग कह रहे हैं कम है, लेकिन कम नहीं है पोस्टें। अगर हम प्रोटेस्ट की तरह चलें, प्रोटेस्ट की संख्या देखकर चलें भी अध्यापक कितने पहुंचे थे, तो हिंदी के अध्यापक मैं मान सकता हूं कि ज़्यादा से ज़्यादा 100 या सवा सौ से ज़्यादा कभी नहीं गए प्रोटेस्ट के अंदर, तो उनके मुताबिक तो पोस्टें डबल आई हैं। पंजाबी की बात कर लें तो पंजाबी के इतने ही सौ डेढ़ सौ से ज़्यादा कभी नहीं पहुंचे। एसएसटी की बात कर लें तो इससे ज़्यादा कभी नहीं पहुंचे, यानी प्रोटेस्ट के अंदर पाँच छः सौ से ज़्यादा तो कभी लोग पूरे टोटल ही नहीं पहुंचे। लेकिन पोस्टें हमें जो तीनों सब्जेक्टों की मिलाकर तेरह चौदह सौ के बीच में मिली है, तो उस हिसाब से तो ये पोस्टें बहुत ज़्यादा हैं, जिस प्रकार से जो बेरोजगार अध्यापक धरने में पहुंचे थे, और वैसे कम है। तो कोशिश करेंगे कि आगे नई सरकार से फिर से हम लड़ाई कर कर फिर से, क्योंकि लड़ना तो पड़ेगा, पोस्टें और लें। लेकिन इन पोस्टों में अगर मेरा नंबर आता है तो मैं मेरी तरफ से ऐलान करता हूं आज ही कि मैं मेरी पहली तनख्वाह जो है पहली, वो मैं Manish जी फाजिलका और jasvant जी घुबाया को दूंगा। ये मेरे तरफ से उनके लिए एक पुरस्कार ही होगा और मैं उम्मीद करता हूं कि वो सभी लोग अपनी पहली तनख्वाह देंगे जो जो इस जॉब में लगेंगे। मैथ, साइंस और इंग्लिश वालों को भी ये उनका मैं पूछता हूं कि स्वागत करने के लिए वहां पहुंचना चाहिए, क्योंकि यूनियन की ही बदौलत है कि उनकी पोस्टें भी आज आई हैं। क्योंकि आचार संहिता से एक घंटे पहले पोर्टल ओपन करवाना कोई आम बात नहीं है। और दूसरी बात मैं बता दूं कि ये भर्ती उन लोगों के लिए एक सुनहरी मौका है जिन लोगों के बीए के अंदर 55% से मार्क्स कम है, क्योंकि आप सभी को पता है अगर ये वैकेंसी उस दिन नया आउट होती तो फिर 2022 के अंदर आपको पता है पचवंजा परसेंट वाली जो कंडीशन है वो लागू करने जा रही है गवर्नमेंट, और इन्हीं पोस्टों में पचवंजा परसेंट वाली गाइड जो है वो लागू हुई है। अब आप देख लीजिए नोटिफिकेशन खोलकर कहाँ लागू हुई है, ये देखिएगा। हमारी जो छह सब्जेक्ट की पोस्ट है उसमें तो नहीं है, लेकिन आर्ट और क्राफ्ट, आर्ट एंड क्राफ्ट की बात कर लीजिए, आर्ट एंड क्राफ्ट वाला आप खोल के देख लीजिए, उसमें साफ साफ लिखा है ग्रेजुएशन 55%। उसके बाद में फिजिकल एजुकेशन की जो पोस्ट है उसमें साफ साफ लिखा हुआ है 55% मार्क्स इन बीए। तो जो नए मोड में पोस्टें आई हैं काफ़ी समय के बाद, अब पोस्टें आई हैं जो फिजिकल एजुकेशन की बहुत समय के बाद अभी आई हैं, आर्ट एंड क्राफ्ट की अभी आई हैं, तो उनमें जो है 55% की जो है वो कंडीशन लागू की गई है। लेकिन ये यूनियन की ही बदौलत है कि अपनी पोस्ट जो है forty five, fifty five, forty five और 44% के ऊपर आई है। तो अब सभी बधाई के पात्र होगी ये पोस्टें हैं, और ख़ास करके वो लोग जिनके 55% से कम मार्क्स हैं तो वो ज़रूर वहाँ पर पहुँचे। Manish जी फाजिलका के गांव, jasvant ji Ghubaya के गांव पहुंचे, उनका अभिनंदन करें, स्वागत करें, जो भी बन पड़ता है अपनी तरफ से पुरस्कार भी उनके लिए लेकर आएँ। तो हम वहाँ पर पहुँच रहे हैं एक बजे के बाद, और पूरा जो लाइव प्रोग्राम है उनके गांव का वो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर दिखाया जाएगा वहाँ जा कर के। तो आप इस चैनल पर देख सकते हो, एक बजे के बाद में हम लाइव होंगे, वहीं से आपको दिखाया जाएगा उनके पूरे सम्मान का जो कार्यक्रम किया गया है आज का। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।